जिहां जब बात मनीशा रानी पर आई तो अभी शेक मलहान चुप नहीं बैठे ये तो आप जानते ही हैं कि बिड बॉस OTT सीजन 2 का अगर कोई सबसे अच्छा जोड़ा है तो वो अभी शेक और मनीशा का जोड़ा है कुछ लोग इन्हें कपल के तौर पर देखते हैं तो कुछ बेस्ट फ्रेंज के तौर पर वेलन के रिष्टे का जोड़ी नाम हो मगर एक दूसरे के लिए इनका समरपन बताता है कि मनीशा और अभी शेक का गहरा और सच्चा नाता है वेल अब मनीशा के खातर अभी शेक ने दे डाला है बेबिका को चवाब ये बात तो आप लोगों को याद ही होगी कि कैसे बेबिका ने एक इंटर्व्यू में ये कह दिया था कि अभी शेक और मनीशा दोनों नेगिटिव पियार करवा रहे हैं दोनों दूसरों को ट्रॉल करवाने के लिए पैसा दे रहे हैं जब तक बेबिका अभी शेक से लड़ती थी अभी शेक बुरा भला कहती थी अभी शेक उसे मजाक में ले लेते थे लेकिन अब मनीशा पर बात आई तो अभी शेक मलहान ने बेबिका को शांदार जवाब दे दिया असल में एक यूजर ने लिखा चुटकी बजा के बेबिका को गायब कर दो तो अभी शेक मलहान ने लिखा वो कौन? जी हाँ, अब अभी शेक बेबिका को जानते ही नहीं है बेबिका दूर बे आपने कहा थाना कि मैं चाहती हूँ कि अभी शेक के फॉलवर्स मुझे अनफॉलो करके मुझे अगेला छोड़ दे तो लीजिये, अनफॉलो करना तो दूर की बात है अभी शेक ने तो आपको पहचानने से मना ही कर दिया है मनीशा और अभिशेक के खिलाव बिना किसी फ्रूफ के उनका नाम लेकर उन पर आरोप लगाना इसके बाद इतना तो बनता ही है वैसे फैंस को बताते जलें की सिर्फ इतना ही नहीं यह बात फैलाने वाली भी बेबी का ही थी कि अभिशेक ने कहा है कि अगर Elvish reunion party में आएगा तो मैं उस party में नहीं आऊँगा जबकि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं तो अभिशेक fans, Manisha fans, Abisha fans, समझ गए न अब बेबिका आपके लिए कौन है? बेबिका की negativity का आपको कैसे जवाब देना है? हैश्टाग वो कौन? पाइनल कॉट, नियूस्टेस्क